नमस्कार दोस्तों मैं मैं समित्र जैपाल सिंग डाटोड हमारे ओनलाइन एजूकेशन प्लेटफॉर्म अपेक्स क्लासेज एजूटेग यूटूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं दोस्तों आज हम जैसा कि हमने डिसकस किया था एक विशेश पर्षन पर बात करने जा रहे हैं जहां हम बेसिक एप्रोज भी सीखेंगे और एक्जाम एप्रोज भी सीखेंगे हम यह जानेंगे कि यह पर्षन हम बेसिक तरीके से कैसे सोल कर सकते हैं साथ ही हम यह भी जानेंगे कि परिक्सा में जब यह सवाल आता है तो हम विवारिक ज्यान लगा पाट कर सीधे तरीके से बात को सोच के 10 सेकंड में कैसे उत्तर निकाल सकते हैं, तो चलिए हम परशने के बारे में बात करते हैं, बहुत ही फैमस और विबिन परिक्साओं में आया वा सवाल है, सवाल क्या है, किसी छातरावास में 30 छातर है, 10 छातर और आ जाने से कुल आया 50 रुपे, और आप 20 लोग हो, तो आप खर्चा कैसे निकालोगे, इस 20 को 50 से आप गोना करोगे, और 1000 रुपे आपका खर्च आएगा, यही काम करने वाले हो, मतलब कितने विद्यारती है, और परतिवेक्ती खर्च कितना हो रहा है, क्या बोला मैंने, basic approach किया है, कितने व पुराना खर्च, और उसके अंदर में क्या कर दू, ज्यान से सुनिएगा, उसके अंदर में आज कितने रुपे और खर्च हो रहे हैं, देखिए, 60 रुपे खर्च बढ़ गया है, यह 60 रुपे अगर इसमें जोडूँगा, तो मेरा नया खर्च आएगा की नहीं आएगा, आएगा, बहुत सिंपल शी बात है, यह एक बेसिक बात है, ठीक है, चलिए अब इस पे हम काम करते हैं, तो काम कैसे करना वो समझी है, देखिए, पहले बताएगे कित्ये छात्रे थे, छात्रे थे 30, ठीक है, परतिव्यक्ती खर्च कितना है, परतिव्यक्ति खर्च हम माल पुराना खर्च है, तो पुराना खर्च हमने क्या माल लिया, P रूपे माल लिया, तो इस 30 को हमने P से गुणा किया, प्लस इसमें मैंने 60 रूपे जोड दिये, अब यह क्या हो गया, अब यह नया खर्च हो गया, यह तो पुराना खर्च 30 को P से गुणा किया, इसमें हमने 60 रुपे जोड़े तो हमारा नया खर्च आरहा है तो देखे नया खर्च क्या होगा वही motorcycle जोड़े तह ainda कंग देख Indies क्छोट है तो आनी मांगा गान एक रूपिया कम हो गया यह अपना बेसिक तरीका है पहले यह से अपना उत्तर निकाल के देखते हैं, चलिए, यह किता हो गया 30P और यह हो गया 60, इसको आप गुणा कीजिए, देखे क्या होगा, 40P-40, ठीक है, यहां क्या लिखावा है, यहां लिखावा है 30P-60, अब देखिए 30P उदर जाएगा, माइनस होगा, 40P में से घड़ जाएग कितना हो जाएगा, 100, 10P बराबर कितना है, 100 तो पी बराबर कितना यह 10, मतलब पुराना ओसत खर्च 10 रुपए था, अब मुझे बताओ, अपने से क्या पूछा है, अपने से पूछा चातर अवास का, वे कितना था, मतलब पहले कितने रुपए खर्च होते थे, अभी मैंन यह बेसिक तरीके से हमने इस सवाल को हल किया, अब हम एक विवारिक बात करते हैं, कि आप आम आदमी, वो कैसे सोच सकता है, और वो अगर सोचे, तो 10 सेकंड में कैसे उत्तर निकाल सकता है, उस पर हम बात करते हैं, चलिए, यह देखे, सेम सवाल है अपने सामने, अब हम सिर लेकिन इनके आने से खर्च कमा अगया ओसत खर्च एक रुपया कम हो गया मतलब इन सब लोगों का ओसत खर्च एक रुपया कम हो गया मतलब ये सब एक एक कम हो गया देखो ये तो नया ओसत है बात सुनना सिर्फ सोचना है पांस सेकें में उतर आजाएगा ये तो नया ओसत है इन सब का ओसत एक एक रुपया कम हो गया, मतलब 30 लोगों का किता कम हुआ, 30 रुपया, ये 30 रुपया कहा गया, ये 30 रुपया इन लोगों ने ले लिया, ठीक है, 30 रुपया तो इन्होंने इन से ले लिया, और 60 रुपय ये ले के आये थे, तो 30 और 60 को जोड़ा तो किता आ नब्य रुपे मतलब यह जो 10 चात्र नया आये हैं इनका ओसत खर्च कुल खर्च नब्य रुपे हैं तो असत खर्च किता हो जाएगा अब यह तो बहुत simple बात हो गई देखिए 90 हैं 10 छात्रों का तो एक छात्र का किता हो गया 9 रुपे इसका मतलब नया ओसत खर्च 9 रुपे हैं अब मुझे बताओ इसमें मैंने क्या गणित लगाई मैंने तो सिर्फ 3060 को जोड़ा है तो आपको भी अगली बार ऐसा ही करना है ऐसे सोचना है कि नए जो आए हैं उनका ओसत नया वाड़ा है पहली बात दूसरी बात इननों ने इन 30 का ओसत एक कम कर दिया मतलब इन 300 से 1 रुपिया ले लिया तो कुल कित्ते रुपए ले लिए इनोंने 30 रुपए ले ले लिए के बाद नो है तो पुराने वालों का हो गया 10 रूपया अब सिंपल सी बात है 10 रूपया हो गया मतलब पुराने वालों का उसक खर्ष 10 रूपय था और लोग किते हैं लोग है 30 तो 10 इंटू 30 किता हुआ 300 पांच सेकिन में आप बिना पैन को हाथ लगाए इस सवाल का उत्तर इस तरीके से दे सकते हो अब अगर हमने यह बात सीख ली है तो इस बात पर हमें एक सवाल करके देखते हैं कि हमें यह ग्यान आया की नहीं आया चलिए एक सवाल हमारे सामने पर एक सामें आया हो सवाल है और हम देखते हैं कि यह ग्यान हमारे दिमात में आया की नहीं आया ये वेवार हम कैसे लगाएंगे, वो मैं सीखा था हूँ आपको, चलिए, एक librarian ने अपने पुस्तका ले के लिए 50 कहानी की पुस्तके खरीदी, किन्तु उसने देखा कि रुपे 76 और खर्च करने पर, उसे 14 पुस्तके और मिल सकती है, पर्ष्ण को बड़ी गहराई से पढ़ ठीक है, नए जो आए हैं, नई जो हम किताबे लाएं, नई जो हम 14 किताब लाएं, हम मानते हैं कि इनका ओसत मुल्य है, इनका ओसत मुल्य वो ही है, जो नया ओसत होने वाला है, जो नया ओसत होने वाला है, वो ही इनका ओसत मुल्य है, ऐसा हमने सोचा, अब हम इनका मुल्य निकालते देखिए यह जो 50 है इन सब को इन्होंने एक एक रुपया कम कर दिया मतलब इन्होंने एक एक रुपया कम कर दिया मतलब यह 50 रुपय इन्होंने ले लिए इन से ठीक है 50 रुपय इन से ले लिए और खुद कित्टे लाए थे खुद लाए थे 60 रुपय मतलब 60 रु जो नया ओसत मुल्य है, वो 9 रुपय है, तो पुराना ओसत मुल्य कितना होगा, पुराना ओसत मुल्य हिससे एक ज्यादा होगा, मतलब 10 रुपय होगा, अब आप से क्या पुछा है, कि पहले उसके द्वारा खरिदी गई पुस्तक की ओसत कीमत क्या थी, तो क्या थी 10 रुप किताबों का ओसत मुल्य वही है जो नया ओसत है ऐसा हमने सोच लिया ठीक है अब हम सोचते हैं इनका वही है अब इन्हों ने किया क्या आके यह 60 रुपए तो लेके आये थे तो 60 रुपए तो वह गया ठीक है दूसरी बात इन्हों किताब का किता हो गया नो रुपए नया ओसत नो रुपए कम होने के बाद एक कम होने के बाद मतलब पूराणी किताब को उसत खर्च कितना था दस रुपए हम अपना उतर निकाल तुके हैं पैन को हाथ लगाने की विजूर्थ में है और सवाल लाएंगे जिसमें हम बेसिक भी सीखेंगे और हम एकजाम अप्रोच भी सीखेंगे कि कैसे दस सेकेंड में हम इसको हल कर सकते हैं इसके नोट्स भी बनाईएगा यह बहुत ही काम की चीज है पर इक सवाल है इसके अलावा अब एक बात को ध्यान से सुनिए हम अब तक बड़ी आसानी से पहुंच जाए धन्यवाद